नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं Deepankar Samaddar, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और business growth associate. Finance business में प्रॉफिट कितना पूंजी लगाने पर आएगा, कैसा लगा टॉपिक? जबरदस्त है, ये सर नो। तो कौन सा FINANCE BUSINESS कर रहे हो उसके हिसाब से आपका प्रॉफिट कैलकुलेशन होगा और कितना पूंजी लगाने से आप लाभ में रहोगे, ये अगर आप जानना चाहते हो तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन आपको वीडियो को आराम से रोक रोक के देखना पड़ेगा, नोट करना पड़ेगा, बहुत सारी चीजें बताने वाला हूं। मैं चाहता हूं कि आप अटेंशन इसलिए दें ताकि ये कैलकुलेशन सीखकर आप जीते हैं। तो सबसे पहला एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, आप साहूकार का काम कर रहे हो, एक साहूकार वाला एग्जांपल लेते हैं तो सेम माइक्रो फाइनेंस का, निधि का, एनबीएफसी का, सारे में यही सेम कैलकुलेशन होगा। एक एग्जांपल लेते हैं कि मैं ट्वेंटी परसेंट का ग्रॉस इंटरेस्ट कमाता हूं, बीस परसेंट, ठीक है, और एक महीने का मेरा खर्चा, मंथली एक्सपेंसेस, सारा चीज, किराया, सैलरी वगैरह देकर मुझे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज खर्च करने पड़ते हैं। इसका मतलब साल में मैं कितने रुपए खर्च करता हूं आप बताइए, कैलकुलेट करिए। पचास हजार रुपए महीना तो साल में कितना हो गया? ऑब्वियसली सिक्स लाख रुपीज हो गया, यस और नो। अगर मैं बीस परसेंट ब्याज कमाता हूं तो फिर एक छोटा सा कैलकुलेशन करते हैं कि बीस परसेंट ब्याज कमाता हूं और थर्टी लाख रुपीज मैंने इन्वेस्टमेंट किया, तीस लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया, उस पर बीस परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा? छह लाख आएगा, यस और नो। और मेरे साल के खर्चे कितने हैं? छह लाख है। अरे बाबा, इसका मतलब है कि तीस लाख लगाने से मुझे कोई फायदा नहीं हो रहा है इस कैलकुलेशन के अनुसार। अगर मैं बीस परसेंट को चालीस परसेंट कर दूंगा तो पंद्रह लाख में आ जाएगा, लेकिन एग्जाम्पल को एज इट इज रहने देते हैं। तो तीस लाख में छह लाख कमा रहा हूं और छह लाख मेरा महीने का ख-, साल का खर्चा है, इसी कारण तीस लाख में कोई फायदा नहीं होने वाला है। लेकिन अब देखते हैं कि तीस लाख के ऊपर जितना पैसा आएगा उसमें पूरा बीस परसेंट का फायदा है, क्योंकि छह लाख तो साल का खर्चा आपने तीस लाख में निकाल लिया। अब सपोज करो पचास लाख रुपए आपने लगाया तो तीस लाख रुपए में जो ब्याज आप कमाएंगे उससे साल का खर्चा निकला, उसके ऊपर के जो बीस लाख है उस पे बीस परसेंट कमाया आपने, चार लाख रुपए प्रॉफिट कमाया खर्चा काट के, तो पचास लाख में चार लाख आपने कमाया। यही अगर आप एक करोड़ रुपए लगाते हो तो क्या होगा, थर्टी लाख रुपीज में तो छह लाख रुपए आ गए जो खर्चे को निपटाने के लिए, उसके ऊपर जो सत्तर लाख है एक करोड़ में, वो सेवेंटी लाख का ट्वेंटी परसेंट कितना होगा, चौदह लाख रुपए होगा। इसका मतलब चौदह लाख रुपए हम लोगों का नेट प्रॉफिट है। नेट प्रॉफिट खर्चा काट के नेट प्रॉफिट है, मैं फिर से बता रहा हूं, एक्सपेंसेस काट के नेट प्रॉफिट चौदह लाख। इसका मतलब मैं बीस परसेंट भी अगर करता हूं और एक करोड़ रुपए लगाता हूं तो भी नेट प्रॉफिट चौदह परसेंट है, जो कि जबरदस्त है। नेट प्रॉफिट चौदह परसेंट जबरदस्त है, एक करोड़ अगर आप लगा रहे हो। सर मैं चालीस परसेंट लेता हूं, कई सारे लोग लेते हैं साहूकारी बिजनेस में, मैं दूसरे बिजनेस की बात नहीं कर रहा हूं इसलिए क्योंकि ये कैलकुलेशन का वीडियो है। चालीस परसेंट अगर आप लेते हो और पचास हजार आपका खर्चा है महीने का तो छह लाख रुपए हो गया।
साल का खर्चा चालीस परसेंट अगर आप ले रहे हो और पंद्रह लाख रुपए आपने लगाए, केवल पंद्रह लाख, तो छह लाख रुपए आपको ब्याज मिल जाएगा। तो आप सारे खर्चे साल का निपटा सकते हो और उसके ऊपर जितना पैसा लगाओगे उस पर सीधा चालीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। दो एग्जांपल देता हूं, अगर तीस लाख रुपए लगाते हो टोटल, जिसमें पंद्रह लाख में तो छह लाख आपने ब्याज कमा लिया, वो एडजस्ट हो गया खर्चे से, और बाकी पंद्रह लाख में और छह लाख कमाया तो नेट प्रॉफिट हो गया छह लाख, किसमें? थर्टी लाख रुपीज में, क्योंकि तीस लाख में पंद्रह लाख का खर्चे में निपटा और पंद्रह लाख कहां पर आ गया आपके नेट प्रॉफिट में आ गया। अब अगर आप 50 लाख रुपीस लगाते हो तो क्या होगा, पहला 15 लाख रुपीस एक्सपेंसेस के लिए हो गया, 6 लाख उसमें कमाओगे आप 40 परसेंट के हिसाब से, और उसके बाद का जो 35 लाख है उसमें भी 40 परसेंट आप कमाने वाले हो। तो फिर ये एज इट इज मैं आपको बता दूं कि टोटल इंटरेस्ट कितना हुआ, 50 लाख का 40 परसेंट मतलब 20 लाख, जिसमें से 6 लाख आपने खर्चे में निपटा दिया, अब बचा 14 लाख। ये 14 लाख केवल 50 लाख में 14 लाख रुपए आपने कमाया, जो कि जबरदस्त है। लगभग 30 परसेंट के आपका नेट प्रॉफिट सारे खर्चे काट के आपको हो रहे हैं, जो कि बहुत अच्छा है फिगर। तो सर ज्यादा परसेंटेज हम लोग लेना शुरू कर दें क्या? आपका जो लाइसेंस जो अलाउ करता है वही कर सकते हो, क्योंकि जैसे साहूकारी लाइसेंस है, बहुत सारे स्टेट में 18 परसेंट, कहीं पे ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर परसेंट और कहीं पर कोई लिमिट नहीं है, आपको चेक करना पड़ेगा। दूसरा माइक्रो फाइनेंस है तो नॉर्मली 24 परसेंट ही लीजिए, आरबीआई कहता है। अगर निधि है तो फिर उसका 20 परसेंट मैक्सिमम है। अगर आपका एनबीएफसी आरबीआई है तो अनलिमिटेड है, वहां पर कोई लिमिट है नहीं, आप अपने हिसाब से प्रोडक्ट बना सकते हो। तो ये आपका कैलकुलेशन आपको जिताता है। कैलकुलेशन जितना भी मैंने बोला पेपर में एक बार नोट कर लीजिएगा, अगर समझ में आ गया, सबको नहीं आएगा समझ में, लेकिन आसान है, अगर आप लिखते हो तो समझ में आ जाएगा। और अगर समझ में आ गया तो नीचे प्लीज कमेंट में लिखिएगा यस, सिर्फ यस लिखना, बहुत मेहनत नहीं लगेगा, यस बस लिख देना। आप जानते हैं ना मेरा मिशन हमेशा आप लोगों की मदद करना, तो वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट डालते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट मैं उसको फील करता हूं। हमारा पूरा टीम देखता है कि कौन से इंपॉर्टेंट कमेंट है जिसपे वीडियो बन सकता है और उसको हम लोग वीडियो बनाते हैं। सारे कमेंट के आंसर होंगे जरूरी नहीं है, लेकिन जरूरी कमेंट जिसपे ज्यादा लोगों को फायदा होता है उस पर हम लोग जरूर काम करते हैं। बने रहेगा मेरे साथ, आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।